Hello friends, welcome to our channel. आज की इस वीडियो में हम 1857 के revolt के मेजर कॉजेस के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी कि ऐसे कौन-कौन से रीजन थे जिनका जो रिजल्ट था वो था revolt ऑफ 1857। तो इस वीडियो को हम पांच टॉपिक की मदद से कवर करेंगे। तो देखिए, 1757 के बाद के जो 100 ईयर थे उसमें जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने इंडिया में ऐसे बहुत से स्ट्रिक्ट लॉ इम्प्लीमेंट किए थे जिसका जो रिजल्ट था वो था हमारे देश में नेशनलिज्म का राइज होना, और उसी का जो रिजल्ट आया वो था फर्स्ट बैटल ऑफ Independence। तो इसका जो पहला मेजर कॉज था वो था पॉलिटिकल कॉजेज। तो जो इस म्यूटिनी था इसके लिए अनेक प्रकार के जो पॉलिटिकल कॉजेज हैं वो जिम्मेदार हैं। उन्हीं में जो पहला पॉलिटिकल कॉज है वो है एबॉल्यूशन ऑफ एडॉप्शन। तो देखिए, जो गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी था उसके जो पीरियड था उसमें भारत में ऐसे बहुत से प्रेस्टिजियस, अ, जो स्टेट थे लाइक झांसी, उदयपुर, संबलपुर, नागपुर आदि, इनके जो राजा थे उनका कोई इनहेरिटेंस यानी कि उत्तराधिकारी नहीं था। तो जो इन एंशिएंट इंडियन गवर्नेंस सिस्टम था उसके अकॉर्डिंग जो योग्य इनहेरिटेंस के लिए जो राजा होता था वो किसी भी बच्चे को गोद ले सकता था, लेकिन जो डलहौजी था उसने जो गोद लेने की जो प्रथा थी इसको अमान्य घोषित कर दिया, और इसी का जो परिणाम था कि उसने इन सभी राज्यों को अपनी रि-, शासन में, ब्रिटिश रूल में मिला लिया था। अब इससे क्या हुआ कि जितने भी वो शासन थे, राजा थे जो वहाँ के झांसी उदयपुर के, उन सभी ने अंग्रेज़ों की इस नीति के वो खिलाफ हो गए और उन्होंने अंग्रेज़ों को हराने का सोच लिया था। और वो एक ऐसे तो अवसर की तलाश में थे जब वे पुनः अंग्रेज़ों को दबाकर अपनी जो कंसेशन थी यानी कि रियासत थी उस पर अधिकार जमा सकें। तो जो हमारा अगला जो पॉलिटिकल कॉज था वो था बिट्रे विद अवध, यानी कि अवध के साथ विश्वासघात। तो देखिए 1856 में जो कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उसने अवध राज्य का जो था अधिग्रहण कर लिया, यानी कि उसको अपने कंपनी के शासन में मिला लिया था। अब देखिए, इससे पहले क्या होता था कि अगर कभी अंग्रेज़ों को अवध के नवाबों की ज़रूरत पड़ती थी तो उनसे पूरी हेल्प लेते थे, लेकिन जब उनका एम्पायर फैल गया था तब उन्होंने अवध को अंग्रेजी जो एम्पायर था, ब्रिटिश एम्पायर था, उसमें मिला लिया। इससे क्या हुआ, अवध की जनता में क्या हो गया, गुस्सा आ गया और वे इस असंतोष, जो ये असंतोष था, इनकॉन्टेंट था, इसके कारण वहाँ के सैनिकों ने क्या किया, विद्रोह कर दिया। तो जो अगला पॉलिटिकल कॉज था वो था ह्यूमिलेशन ऑफ बहादुर शाह जफर। तो देखिए, मुगल जो एम्पायर था उसका जो शासक था बहादुर शाह जफर, वो भी डलहौजी ने उसका क्या करा था, ह्यूमिलेशन यानी कि उसका अपमान किया था। तो देखिए क्या हुआ था, जो बहादुर शाह जफर था उसे लाल किला खाली करने का आदेश दे दिया था। और दूसरी चीज़ क्या थी, also they removed his name from the coins, यानी कि उसका जो नाम था वो उन्होंने अंग्रेजों ने सिक्कों से भी हटा दिया था। तो इससे क्या हुआ, बहादुर शाह जफर को भी बहुत गुस्सा आया, राज परिवार को गुस्सा आया। और अब देखिए राजा क्या होता है, पब्लिक का एक पिता जैसा होता था। अब उसी का अगर अपमान करेंगे तो जनता में भी बहुत ज़्यादा गुस्सा हुआ और वे भी गुस्सा क्रोधित हुए और वे अभी ऐसे समय की तलाश करने लगे कि वे भी अंग्रेज़ों को हरा सकें। तो जो अगला पॉलिटिकल कॉज था वो था Britishers defeat in Afghanistan war. अब देखिए 1841 से 41 के बीच में अफगानिस्तान में जो ब्रिटिशर्स थे ये डिफीट हुए थे। अब देखिए अभी तक तो लोगों को लगता था कि जो ये ब्रिटिशर्स हैं इन्हें हराना इम्पॉसिबल है, क्योंकि इससे पहले भी ऐसे बहुत से वॉर हुए थे जिसमें इंडियंस को हार मिली थी। जैसे कि 1757 में बैटल ऑफ प्लासी हुआ, 1764 में बैटल ऑफ बक्सर हुआ। इन सभी में क्या हुआ, जो इंडियंस थे उन्हें हार हुई थी, पराजय पराजय मिली थी। लेकिन जब अफगानिस्तान में ब्रिटिशर्स हारे तो लोगों को लगने लगा कि जो ये ब्रिटिशर्स हैं इन्हें हम भी हरा सकते हैं। तो दोस्तों मेरे को उम्मीद है आपको सभी पॉलिटिकल कॉजेज़ समझ में आए होंगे। तो हमारा जो अगला कॉज है वो है सोशल कॉजेज़। तो देखिए जो सामाजिक कारण थे उसमें जो पहला सोशल कॉज था वो था मिसबिहेव विथ इंडियंस। अब देखिए क्या होता था, भारतीयों को जो अंग्रेज थे ये अलग ही समझते थे, अपना गुलाम जैसा समझते थे, स्लेव समझते थे। तो इस कारण क्या होता था, लोगों को गुस्सा आता था। अगर आपका भी कोई अपमान करेगा तो आपको भी गुस्सा आएगा। वैसा ही उस समय भी था, क्योंकि भारतीयों को ऊपर से वो काम कराते थे, पैसा नहीं देते थे, ऊपर से उनका अपमान करते थे, मिसबिहेव करते थे। तो ये भी एक सोशल कॉज था। तो जो दूसरा सोशल कॉज था वो था डिस्क्रिमिनेशन बाय कलर, यानी कि जो रंग के आधार पर जो अंग्रेज थे, ब्रिटिशर्स थे, वो भारतीयों के साथ, इंडियंस के साथ डिस्क्रिमिनेशन यानी कि भेदभाव करते थे। अब देखिए ऐसी ऐसी जगह थी, जैसे कि आपने सुना होगा जो महात्मा गांधी थे उन्हें साउथ अफ्रीका में ट्रेन से बाहर फेंक दिया गया था। अब देखिए और उत्तराखंड में ऐसी रोडें थी जहाँ पर लिखा जाता था Indians and dogs are not allowed, यानी कि जो भारतीय हैं उन रोडों में आ ही नहीं सकते। तो देखिए इससे लोगों को कितना ज़्यादा उनका डिस्क्रिमिनेशन होगा। अब देखिए इन घटनाओं से क्या होने लगा, जो समाज था उसमें अंग्रेज़ों के प्रति क्या होने लगा, उपेक्षा की भावना आने लगी। अब देखिए जो अंग्रेज़ था उनका रहन सहन हम लोगों से, भारतीयों से बहुत अलग था। तो इससे क्या होता था, भारतीयों की जो मान्यताएं थी उस पर भी बहुत असर पड़ता था। तो यही हमारे क्या थे, सोशल कॉज थे। तो देखिए जो अगला कॉज था वो था रिलीजियस कॉजेज, यानी कि धार्मिक कारण। अब देखिए जो फर्स्ट रिलीजियस कॉज था वो था रिलीजियस इंटॉलरेंस, यानी कि जो धार्मिक असहिष्णुता थी वो भी एक मेजर कॉज था। अब देखिए क्या होता था, इंग्लिश ब्रिटिश एम्पायर में क्या होता था, योग्यता की जगह धर्म को जो पोस्ट होती थी उसका आधार बेस माना जाता था। अगर कोई भारतीय क्रिश्चियन रीजन को अपना लेता था तो उसको क्या होता था, प्रमोशन दे दिया जाता था। लेकिन अगर कोई भारतीय धर्म मानेगा, जैसे कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, अगर ये धर्म को मानेंगे तो उनका कभी प्रमोशन नहीं होता था। एक पोस्ट होती थी सेना में, सेना में जमादार से ऊपर उन्हें कोई पोस्ट ही नहीं दी जाती थी। अब देखिए यही क्या था, इससे क्या लगने लगा उन्हें, हमारा अपमान हो रहा है, हमारे धर्म का अपमान हो रहा है, तो इसलिए वो अंग्रेजों के विरुद्ध हो गए। जो अगला रिलीजियस कॉज था वो था डिप्लॉय ऑफ क्रिश्चियन, यानी कि जो क्रिश्चियन जो क्रिश्चियन धर्म था उसका क्या होने लगा, भारत में बहुत ज़्यादा प्रचार होने लगा था। तो इससे क्या लगने लगा, भारतीयों को लगने लगा कि कहीं अंग्रेज हमारे धर्म को ख़त्म ना कर दें। और इसका ही परिणाम क्या लिखा लगा, परिणाम हुआ कि जो भारतवासी थे अंग्रेज़ों को सैक्रिलियस सैक्रिलीजियस यानी कि धर्मद्रोही मानने लगे और उन्हें देश से बाहर निकालने का मौका ढूँढने लगे। और जब 1857 में जब मौका मिला तो हिंदू और मुसलमान दोनों ने मिलकर जो म्यूटिनी किया, विद्रोह किया। तो यही कारण था कि जो ये 1857 का revolt था इसमें हिंदू और मुसलमान दोनों एक हुए थे। तो देखिए अगला जो कॉज था वो था इकोनॉमिक कॉजेज। तो इकोनॉमिक कॉजेज फर्स्ट कॉज क्या था, सिचुएशन ऑफ फोर्स्ड लेबर। अब देखिए जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी इसने भारत के जितने भी उद्योग धंधे थे इन सबको क्या कर दिया था, बर्बाद कर दिया था। तो देखिए ये लोग श्रमिक जो काम करने वाले मजदूर होते थे इनसे बलपूर्वक फोर्सफुली अधिक से अधिक काम कराते थे और उन्हें रुपये ही नहीं देते थे। और जैसे कभी फेमिन आती थी यानी कि अकाल आता था या बाढ़ आती थी तो इसमें क्या होता था, उन्हें कोई हेल्प नहीं की जाती थी। इससे क्या होने लगा, भारतीयों को बहुत ज़्यादा नुकसान होने लगा। और अंग्रेज़ों ने दूसरी चीज़ क्या करी, अपना तो उन्होंने जो मिनरल्स, यहाँ जो सस्त मिनरल्स होते थे उन्हें इंग्लैंड भेजते थे, अपना तो उन्होंने जो उद्योग धंधे थे उन्हें बहुत चरम पर सीमा पर पहुंचा दिया, लेकिन जो भारतीयों के छोटे-छोटे भी धंधे थे, उद्योग धंधे थे, उन्हें नष्ट कर दिया। तो ये एक इकोनॉमिक कॉज था। तो अगला जो हमारा मेजर कॉज है वो है डिसकंटेंट अमंग सिपाही, यानी कि जो सैनिकों में असंतोष था वो भी उस समय का एक मेजर कॉज था। अब देखिए क्या होता था, 1857 हो या उस उस समय वो जो टाइम था, वो पीरियड था, उस टाइम में मिलिट्री एक ऐसा साधन था जहाँ पे हमारे जो भारतीय थे उन्हें एम्प्लॉयमेंट यानी कि रोज़गार मिल सकता था। लेकिन वहाँ भी क्या होता था, हमारे सैनिकों के साथ मिसबिहेव होता था। मैंने आपको अभी बताया था कि वहाँ क्या होता था, प्रमोशन नहीं मिलता था सैनिकों को। ये भी इसका एक मेजर कॉज है कि सैनिकों का प्रमोशन नहीं होता था मिलिट्री में, चाहे वो कितनी बहादुरी दिखा दें उनका प्रमोशन जमादार पोस्ट से ऊपर नहीं हो सकता था। तो अगला जो कॉज था वो था सैलरी। अब देखिए क्या होता था, जो भारतीय सैनिक थे, इंडियन सिपाही थे, उनके जो सैलरी होती थी, अलाउंसेज होते थे यानी कि वेतन भत्ते होते थे, वो भी अंग्रेज़ों की तुलना में बहुत कम थे, जबकि ज़्यादा काम हमारे इंडियन सिपाही करते थे। तो देखिए जो कंपनी की नीतियाँ थी, डॉक्ट्राइन थे, इन्होंने दूसरी ओर क्या करा था, हमारी कृषि यानी जो एग्रीकल्चर था उसे भी इन्होंने प्रभावित करा था। अब देखिए इसका असर सैनिकों पे भी पड़ता था। कैसे? क्योंकि जो सैनिक थे एक तरह से उनकी जो आय थी, इनकम थी, वो बहुत कम थी। तो दूसरे उनके जो परिवार थे वो कृषि करते थे, उसका असर इस तरह से उन जो सिपाही थे उन पर पड़ रहा था, क्योंकि उनके उनकी इनकम इतनी नहीं थी कि वो अपने बच्चों का या परिवार का पेट पाल सकें। इसलिए वो एक तरीके से वर्दीधारी किसान थे जो कि खेती भी करते थे और ब्रिटिश आर्मी में किसान भी थे, तो एक ब्रिटिश आर्मी में सिपाही भी थे। तो जो अगला कॉज था वो था the general service enlistment act 1857। अब देखिए क्या होता है, लॉर्ड कैनिंग यानी कि जो हमारे उस भारत के पहले वायसराय भी थे, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे 1856 में the general service enlistment act ये भारत में आता है। और देखिए इसके अनुसार क्या होता है कि जो भारतीय सैनिक थे यानी कि इंडियन सिपाही थे, इन्हें वॉर के लिए कभी भी समुद्र पार करके फॉरेन भी जाना होगा, ये इस एक्ट में कहा गया था। लेकिन क्या होता था, जो भारतीय पुरानी परंपराएं थी इनके अकॉर्डिंग अगर कोई भारतीय समुद्र पार करके किसी विदेश जाएगा या किसी दूसरे देश में जाएगा तो उसकी तो हमारे धर्म की मान्यता घट जाती थी, उसको धर्मद्रोही माना जाता था। तो देखिए सैनिकों में इसका बहुत ज़्यादा डिसकॉन्टेंट हुआ, असंतोष हुआ। लेकिन जब इसका वो सैनिक विरोध करने ही लगे थे कि उसी समय भारतीय सेना में एक इनफील्ड राइफल आ गई। अब देखिए जो इनफील्ड राइफल थी ये उस समय का एक सबसे बड़ा कारण थी। अब देखिए क्या होता था, जब ये इनफील्ड राइफल को इसमें गोली लगाई जाती थी तो उससे पहले इसमें कारतूस को मुंह से खोल के डालना पड़ता था, यानी कार्ट्रिज को मुंह से खोलना पड़ता था। और जो कार्ट्रिज होता था, कारतूस होता था, उसमें भी एक चर्बी चढ़ी होती थी और वो चर्बी कई जगह उदाहरण में दिया गया था कि ये जो चर्बी होती थी ये गाय या सूअरों की होती थी। अब देखिए जैसे ही सैनिकों को पता चला कि उसमें गाय या सुअर की चर्बी चढ़ी चढ़ाई जाती है तो वे आग बबूला हो गए। अब देखिए जो हिंदू धर्म है इसमें गाय को गौ माता माना जाता है, अगर उन्हीं की गौ माता की चर्बी उनके मुंह में लगाई जाए तो वो कितने ज़्यादा क्रोधित होंगे आप समझ सकते हैं। अब देखिए जैसे ही सैनिकों को पता चला तो सबसे पहले मंगल पांडे था जो उसने बैरकपुर छावनी थी वहाँ 29 मार्च 1857 को ऐसी ही कार्ट्रिज का विरोध किया। अब देखिए इसी कारण क्या हुआ, 8 अप्रैल 1857 को उसे फांसी दे दी गई। और फिर क्या हुआ, 6 मई को दोबारा एक और सैनिकों ने विरोध किया, जिस कारण उन सैनिकों के क्या कर लिए, जो हथियार थे उन्हें भी जब्त कर लिया और उन्हें भी क्या हो गया, कैद किया जाने लगा। तो इससे क्या हुआ, बाकी सैनिकों में भी विद्रोह होने लगा, वो भी विरोध करने लगे इसका। और 1857 को 10 मई 1857 को जो सिपाही थे इनसे इन्होंने बड़े स्तर पर एक म्यूटिनी किया और इसी का जो कारण था वो था 1857 का revolt. तो दोस्तों मेरे को उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी और अगली वीडियो में हम आपको 1857 के revolt में क्या-क्या घटनाएं हुई उन सभी के बारे में बताएंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और subscribe करना, हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।